हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे किचन में बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या पहली बार आए हैं और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आज अपने किचन बनाने जा रही हूँ दही बड़े बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से। तो मैंने यहाँ पर एक कप दाल को रात भर पानी में भिगो कर रख दिया था, नहीं तो उसे कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए ज़रूर भिगो कर रखें। अच्छे से पहले दाल को धो लें, फिर इसे भिगो कर रख दें। मैं इसमें तीन हरी मिर्ची डाल रही हूँ, आप चाहें तो अदरक भी डाल सकते हैं। फिर उनको मैंने मिक्सी में पीस लिया है। देखिए हमें इस तरह का बिल्कुल इसके पीस के पेस्ट बनाना है और इसे हमें एक ही डायरेक्शन में बिल्कुल पाँच से दस मिनट तक अच्छे से फेंट लेना है। हमें डायरेक्शन को अलग अलग नहीं बल्कि एक ही तरफ घुमाना है। आप चाहे तो हाथों की हेल्प से भी घुमा सकते हैं। घुमाने से आप देख सकते हैं कि हमारी जो दाल है वो फूल कर दुगनी हो जाएगी और हमारे जो बड़े हैं बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। तो इस तरह से फिर से कर कर इसे 10 मिनट के लिए साइड में रख देते हैं। मैंने यहाँ पे कुछ तैयारी की हैं। मैंने ये इमली की चटनी बनाई है, उससे हमारे दही बड़े के साथ बहुत अच्छा आएगा। और ये हरी धनिया और पुदीने की चटनी है, ये हमारे चाट को ना बहुत ही ज़बरदस्त सा फ्लेवर देंगे। और सजाने के लिए मैंने कुछ अनार लिए हैं। मैंने यहाँ पर कुछ मसाले लिए हैं जैसे कि लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला, काला नमक और ये है हमारे स्पेशल भुना जीरे का पाउडर जो कि हमारे दही बड़ों में बहुत ही ज़बरदस्त स्वाद लाएगा। इन सब चीज़ों से आप भी मज़ेदार दही बड़ा बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर दही ले ली है। आप चाहें तो अगर आपकी दही खट्टी हो तो थोड़ी सी चीनी डाल सकते हैं, पर मैंने इसमें नॉर्मल थोड़ा सा नमक डालकर बस इसे अच्छे से फेंट लिया है। हमें ना गाढ़ा दही चाहिए, बिल्कुल भी पतला दही नहीं होना चाहिए हमारा। तो चलिए हम अपनी दाल को देख लेते हैं जिसे हमने ये दस मिनट के लिए साइड में रखा था। इसे फिर से अब हमें फेंटेंगे। आपने देखा होगा मैंने अभी तक इसमें नमक नहीं डाला। तो बस हमें ये छोटे से टिप्स को फॉलो करना है कि जब हम फ्राई करेंगे बड़ों को ना, तभी हमें नमक और थोड़ा सा हींग, आप कोई भी हींग ले सकते हैं, मैंने थोड़ा सा हींग ले लिया। इससे डाइजेशन सिस्टम बहुत अच्छा होगा और हमारे बहुत बहुत ही बड़े जो हैं बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होंगे। तो अच्छे से सब चीज़ों को फेंट लें। और यहाँ पर मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर दिया है। ये देख सकते हैं जब बड़े ना पानी में तैरने लगे तो मतलब कि हमारा जो बैटर है बिल्कुल परफेक्ट बना है। तेल अच्छे से गर्म कर ले, लेकिन अब फ्लेम को बिल्कुल हमें लो करने रहा है, बिल्कुल हमें धीमे फ्लेम पर फ्राई करना है, जिससे हमारे बड़े धीमी धीमे आंच पर अंदर से अच्छे से सिकेंगे और कच्चे नहीं रहेंगे। तो एक एक करके आप सारे बड़ों को धीरे धीरे तेल में डालें, बहुत ही ध्यान से काम करें। इस तरह से करते हुए सारे बड़ों को आप तेल में डाल दें। फ्लेम को बिल्कुल ही धीरा रखें, बिल्कुल धीरे फ्लेम पर इसे मैं फ्राई करें। में कम से कम 10 से 15 मिनट लगेंगे। फ्राई करने में टाइम तो लगता है, लेकिन हमारे इससे जो बड़े बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप देख सकते हैं ना कुछ ही देर में बड़े कितने अच्छे से फूल कर तैयार हो गए हैं।
बहुत ही मज़ेदार हमारी रेसिपी बन रही है और इसे हर कोई आसानी से घर पर बना सकता है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आप इस रेसिपी को कब ट्राई कर रहे हैं, ज़रूर ट्राई कीजिए। इस तरह से बिल्कुल स्लो फ्लेम पर सारे बड़ों को पलटते हुए फ्राई कर लें। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएंगे तो फिर हम इन्हें निकाल लेंगे। मैंने यहाँ पर एक बाउल में नॉर्मल पानी ले लिया। ये देखिए हमारे बड़े बहुत अच्छे से फ्राई हो गए। अब बस हमें सारे जो है बड़ों को इसमें डाल देना है और थोड़ी देर के लिए हम इस पानी में छोड़ देंगे। इससे क्या होगा ना, हमारे बड़े बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे। तो आप भी इस ट्रिक को फॉलो कर सकते हैं। बस हमें डालकर थोड़ी देर के लिए रख कर फिर इस तरह से ना इसे हथेलियों पर निकाल लेंगे और जितना भी पानी एक्सेस वाटर होगा ना उसे दबा लेंगे। अभी तो ये गर्म है, मैं आपको करके दिखा दे रही हूँ कि इस तरह से ही हमें करना है। तो ये देखिए हमारे जो सारे बड़े हैं बहुत ही अच्छे से पानी में सोख हो गए हैं, बहुत ही सॉफ्ट हो गए हैं। चलिए अब इसकी सजावट कर लेते हैं। तो जैसे मैंने कहा था ना कि यहाँ पर हमें बिल्कुल गाढ़ा दही चाहिए, पतला दही नहीं चाहिए। तो मैं सारे बड़ों के ऊपर अच्छे से दही को फैला ले रही हूँ। आप जब सर्व करना हो तब इस टाइम पर ये प्रोसेस करें, आप बड़ों को बना कर रख लें और जब ठंडी ठंडी दही उसके ऊपर डालेंगे तो आपके जो बड़े हैं बहुत ही ज़बरदस्त से बनकर तैयार होंगे। अब इसके ऊपर से जो सबसे पहले हमने ये इमली की चटनी थी ना, ये खट्टी मीठी सी चटनी, उस चटनी को डाल देंगे। सजावट अपनी मनपसंद से भी कर सकते हैं। आपको अगर इमली का टेस्ट पसंद ना हो या ना मिले तो आप इसकी जगह टमाटो केचप का भी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने सारी चटनियों को बड़े के ऊपर डाल लिया है इमली की। इस तरह से सारी चटनी के ऊपर फैला दें। अब मैं यहाँ पर हरी जो पुदीने की चटनी थी धनिया की, उसकी चटनी को डाल रही हूँ। पुदीने का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है इसमें, तो हो सके तो पुदीना ज़रूर से डालें, पुदीने धनिया पत्ती की चटनी और इमली की चटनी हमारे दही बड़ों में बहुत ही ज़बरदस्त सा स्वाद लाएंगे। आप देख सकते हैं कि मैंने चटनी को अच्छे से अपने बड़े के ऊपर डाल लिया है। अब जो हमारे सूखे मसाले थे जैसे कि काला नमक, थोड़ा सा चाट मसाला और ये थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और भुने ज़ीरे का पाउडर, इन सब चीज़ों को एक एक करके सारे अपने बड़े के ऊपर डाल दें। तो इस तरह से आप बना सकते हैं। इस तरह से मैंने सारे मसालों को अच्छे से डाल दिया है। तो बहुत ही ज़बरदस्त से बहुत ही स्वादिष्ट हमारे दही बड़े बने। आप किसी भी त्यौहार के मौके पर इसे बना सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं खाने में। और अब बस लास्ट में हम इसके ऊपर जो मैंने आपको दिखाया था नहीं है अनार के दाने, बस उस तरह से डालकर अपनी सजावट को पूरा कर लेंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो अनार के दाने को स्किप भी कर सकते हैं। देखिए बहुत ही ज़बरदस्त से हमारे दही बड़े बन चुके हैं। तो आप भी इस रेसिपी को बनाएं घर पर, अपने परिवार दोस्तों में सबके साथ खाएं। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।